Hello welcome back friend, फिर से स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। अपने पास एक माइक्रोटेक का इन्वर्टर आया भाई सोलह सौ ई बी। ये माइक्रोटेक का है, डबल बैटरी पे चलता है। कस्टमर कह रहा था भाई बैटरी जिसने लगाई थी चेक करवाया था, प्रॉब्लम आ रही थी इसमें, बोले भाई इन्वर्टर ख़राब है, इन्वर्टर दिखा ले अपना। लेकिन भाई यहाँ पे इन्वर्टर ख़राब नहीं है, छोटी छोटी ये गलतियाँ होती हैं वो अनदेखी कर देते हैं वो, या एक टलाने वाली बात हो जाती है। तो इन्वर्टर बिल्कुल ठीक है, इसमें कुछ नहीं हो रहा था। जो इसकी प्लस वाली लीड है इसमें कार्बन आ रहा था थिम्बल में, ये देखो ये मैंने काट रखी है और ये इसका थिम्बल है, देखो काट के नीचे गिर रखा है मैंने। इसमें कार्बन आ रहा था, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम कर रहा था। तो बैटरी वाले ने भी ये चीज़ नहीं देखी भाई कार्बन आ रहा है इसमें, इसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही होगी। और फिर दूसरा बोला इसमें चार्जिंग भी नहीं करता मैन पे, भाई मैन पे चार्जिंग करेगा नहीं है जब तक बैटरी पे ढंग से कनेक्ट नहीं होगा, जब तक ये मैन पे कनेक्ट नहीं होएगा। तो अब इसमें एक थिम्बल सोल्डरिंग करेंगे, ये थिम्बल है, थिम्बल सोल्डरिंग करके आयो और फिर आपको इसको मैं चला के दिखाऊंगा। वैसे मैंने ये चेक कर लिया था, लगा के देखा था, ऑन भी हुआ बिल्कुल बैटरी पे और चार्जिंग भी ले रहा है इन्वर्टर, कोई दिक्कत नहीं है। और वही ये छोटी छोटी कमी के कारण अपना टाइम भी ख़राब करते हैं और कस्टमर को ढंग से गाइड नहीं करते, कस्टमर परेशान हो जाता है, कहने का मतलब ये है। और हो सकता है वहाँ पे मेरे हिसाब से बैटरी ख़राब मिलेगी, और नहीं तो ये काट के लगा के देख लेता, थिम्बल भी नहीं लगाना उस टाइम। अगर वैसे चेक करना था तो इसको छील के भी लगा सकता था चेक करने के लिए। और थिम्बल लगाए पीछे तो बल्कि और भी बढ़िया पक्का काम हो जाएगा थिम्बल लगाने के बाद। तो अब मैं इसमें थिम्बल लगा के चेक करवाता हूँ आपको, एक बार थिम्बल लगा लेते हैं वायर को छोल के। ये भाई थिम्बल लग गया। थिम्बल लगाते वक्त इस बात का खास ध्यान रखें भाई, सोल्डर इसमें बिल्कुल यहाँ पर भरा होना चाहिए, लीड के तारों के और इसके बीच में गैप नहीं होना चाहिए, नहीं दोबारा से इसमें कार्बन आके दोबारा थिम्बल खराब हो जाएगा। थिम्बल लगाने का भी एक तरीका होता है, ये देखो बिल्कुल मैंने इसके अंदर पूरा सोल्डर अंदर तक इसमें भर दिया है ऊपर से। ये देखो दोस्तों ऊपर यहाँ पे थिम्बल में जगह खाली नहीं है, बिल्कुल अच्छी तरह से लगा है। और अब मैं इसको एक बार आपको चेक करवा देता हूँ। यहाँ पे चौबीस वोल्ट मेरे पास बैटरी लगी हुई है, एक वायर माइनस में लगी हुई है इसकी। पकड़िए एक बार दोबारा दिखा जा जमा कहाँ पर है। ये हमारी प्लस की है और यहाँ पे हमारा नेगेटिव है ये।
ये देखो दोस्तों, मैंने बैटरी की वायर इसकी जोड़ ली है और मैं इसे आपको एक बार ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखो ऑन हो गया ना, बिल्कुल ठीक ठाक ऑन हो गया है। और इसके आउटपुट चेक करवा देता हूँ मैं मीटर पे, मीटर को इसी रेंज पे करके। ये देखो दोस्तों, इसकी आउटपुट दो सौ इकतीस आउटपुट दे रहा है। बैटरी पे इन्वर्टर हमारा ऑन हो गया बिल्कुल। और अब मैं इसको आपको चार्जिंग लगा के दिखा देता हूँ। इसकी मैन भी पे आ गया और ये मैन पे आ गया। ये एक दो बार ही दिखाएगा बस, एक बार फिर कट मार गया। देखो बैटरी क्योंकि हमारी फुल है यहाँ पे, तो इन्वर्टर हमारा बिल्कुल ओके, इन्वर्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। कस्टमर वैसे ही परेशान कर दिया, ढंग से चेक नहीं किया उन्होंने, तो इसमें थिम्बल लगा दिया नया दोस्तों। और एक छोटी सी जानकारी और देता हूँ दोस्तों, इसमें पहले पीछे फ्यूज़ देते थे मैन पे, अब वो मैन पे फ्यूज़ नहीं देती कंपनी, इसकी जगह एक स्विच लगा देते हैं रीसेट बटन सा एमसीबी की तरह। ये स्विच है दोस्तों, ये देखो ये आउटपुट पे लगा रखा, पर इन्होंने लिख रखा ना आउटपुट रीसेट, ये यहाँ इससे कनेक्ट है। ये जैसे यहाँ पे कोई, जैसे हमारे घर का लोड इसी से चलता है, एक सिंगल तार हम यहाँ लगाते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम आती है या कोई फॉल्ट आएगा तो ये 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 जो बटन है ऐसे दब रहा है, ये इतना सा बाहर निकल जाएगा, इतना दिखेगा ऐसे निकला हुआ बाहर। तो इसको आप जैसे दोबारा प्रेस करोगे अपना फॉल्ट निकाल के तो ये दोबारा ऑन हो जाएगा, तब वो फ्यूज़ नहीं देते किसी भी। अब नए जो सेट आ रहे हैं उनमें फ्यूज़ नहीं आता दोस्तों, सभी में ये आया हुआ है, पहले फ्यूज़ दे देते थे। तो ये रीसेट स्विच एमसीबी की तरह काम करता है, ये ट्रिपिंग हो जाता है, ऐसे बाहर निकलते ही लाइन कट जाएगी, दबाते ये अपने आप अंदर दब जाएगा। कई बार ये स्विच ख़राब भी हो जाता है, दबाओगे तो अंदर नहीं जाएगा, दबाओगे तो अंदर नहीं जाएगा, उस केस में ये ख़राब हो जाएगा। तो ये छोटी सी जानकारी थी दोस्तों। और पीछे दो दो स्विच हैं चार्जिंग के लिए, अगर लाइट हमारे यहाँ पे कम रहती है तो हाई पे लगाओ इसको यहाँ से, और ये बटन हमेशा नीचे रहेगा दोस्तों, नैरो रेंज वाला। ये इनपुट है, इनपुट वोल्टेज नैरो रेंज का मतलब ऐसे यूपीएस मोड होता है, यूपीएस मोड पे लगाने के लिए दिया जाता है ये, लेकिन अक्सर ये यूपीएस मोड इनका कामयाब नहीं होता, तो इसलिए हमको हमने इसमें इस बटन को नीचे ही रखना है। ये चार्जिंग सौ, एक सौ, एक सौ बीस से लेके दो सौ अस्सी तक चार्जिंग करेगा। और अगर नैरो रेंज पे लगा दोगे आप इसको तो ये क्या करेगा, जैसे रात को लाइट थोड़ी बहुत तेज़ हो जाती है, सर्दी में लोड नहीं होता, तो ये लाइट को छोड़ देगा, थोड़ी ही भी कम होता है, जैसे दो सौ बीस या दो सौ तीस है, एक सौ अस्सी वोल्टेज या दो सौ दस आ गई, तो ये लाइन को छोड़ के बैटरी पे बैकअप देता रहेगा। उस केस में हमें यह लगता है कि हमारी बैटरी ख़राब है या कोई और दिक्कत है, तो वह कमी पकड़न में नहीं आती। तो ये इसी का कारण होता है, ये अपना इसको नीचे रखना है दोस्तों, ये नैरो रेंज पे लगाना, इस पे नैरो रेंज पे नहीं लगाना है, ये ये एस टी डी पे ही लगा के छोड़ना है दोस्तों। तो वीडियो कैसी लगी, छोटी सी जानकारी थी दोस्तों, और अगली वीडियो में बताएंगे दोस्तों। भाई कई पूछते हैं भैया हमारा इन्वर्टर घर में जैसे हम लगाते हैं तो सिंगल वायर पे कैसे काम करता है, सिंगल वायर से कैसे लाइट दे देता है सारे घर में हमारे, तो वो अगली वीडियो में बताऊंगा दोस्तों कैसे काम करता है ये। इस तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद आपका।